आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, ये है MNS न्यूज नेटवर्क, मैं हूं आपके साथ आरती। आइए देखते हैं आज की कुछ खास खबरें। चाचा-भतीजे में सियासी घमासान, मुंबई में अजीत पवार की बैठक शुरू। अजीत पवार का हमारे साथ आने से सभी खुश नहीं है। एकनाथ शिवसेना शिवसेना एकनाथ शिंदे नेता संजय शिरसाट ने कहा कि राजनीति में जब हमारा प्रतिद्वंद्वी गुट हमारे साथ आना चाहता है तो हमें उन्हें शामिल करना पड़ता है और भाजपा ने यही किया। NCP के हमारे साथ आने के बाद हमारे समूह के लोग नाराज थे क्योंकि उनमें से कुछ हमारे नेताओं को उनका वंचित पद नहीं मिलेगा। यह सच नहीं है कि हमारे सभी नेता NCP के हमारे साथ आने से खुश हैं। हमने सीएम और डिप्टी सीएम को सूचित कर दिया है कि और उन्हें इस मुद्दे को हल करना होगा। हम हमेशा NCP के खिलाफ थे और आज भी है। शरद पवार के खिलाफ है। शरद पवार ने उद्धव ठाकरे को सीएम के रूप में इस्तेमाल किया था। जब उद्धव सीएम थे तो NCP शरद पवार सरकार चलाते थे। एकनाथ शिंदे अब कार्रवाई का फैसला करेंगे। बांद्रा में बढ़ाई गई सुरक्षा व्यवस्था, NCP ने नए कार्यालय में जुटने लगे समर्थक। मुंबई पुलिस ने बांद्रा में उस इलाके की सुरक्षा व्यवस्था बढ़ा दी है जहां पर NCP के अजीत पवार गुट का नया कार्यालय बनाया गया है। इस नए कार्यालय के आसपास अजीत पवार के समर्थक कार्यकर्ता जुटने लगे। चुनाव आयोग में पार्टी के चुनाव चिन्ह का दावा करेगा अजीत पवार गुट। मीडिया की रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि अजीत पवार गुट चुनाव आयोग में पार्टी का चुनाव चिन्ह घड़ी छाप के लिए दावा करेगा। अजीत पवार के साथ सैंतीस विधायक NCP अजीत पवार गुट के नेताओं की ओर से दावा किया जा रहा है कि उन्हें पार्टी के सैंतीस विधायकों का समर्थन हासिल है। हमने अपने गुरु को गुरु दक्षिणा दिए, छगन भुजबल। NCP नेता छगन भुजबल ने कहा कि हमने अपने गुरु से सीख लिए, हमने उन्हें गुरु दक्षिणा दी है। मंच पर ही देखी जा सकती है नेताओं की संख्या। छगन भुजबल। NCP नेता छगन भुजबल ने कहा कि हम मंच पर और अन्य स्थानों पर बैठे नेताओं की संख्या देखेंगे। समर्थक कागजात पर हस्ताक्षर कर रहे हैं और उनसे पूछा जाता है कि वे कहां से आए। नेताओं की सही संख्या केवल मंच पर ही देखी जा सकती है। अजित पवार गुट की बैठक शुरू। मुंबई में NCP अजित पवार गुट की बैठक शुरू हो गई। अजित पवार और शरद पवार गुटों ने चुनाव आयोग में कैविएटर टीवी रिपोर्ट के अनुसार NCP के अजित पवार और शरद पवार गुटों ने चुनाव आयोग में कैबिनेट दायर की। शरद पवार ने बैठक में शामिल होने के लिए जारी किया व्हिप। मुंबई में होने वाली आज 5 जुलाई को NCP की बैठक के लिए पार्टी प्रमुख शरद पवार ने मंगलवार को सभी विधायकों को व्हिप जारी कर उन्हें मौजूद रखने का निर्देश दिया है। चीफ व्हिप जितेंद्र आव्हाड ने एक पंक्ति वाले इस व्हिप में कहा है कि शरद पवार ने 5 जुलाई को वाई बी चव्हाण सेंटर में अपराह्न एक बजे बैठक बुलाई है और सभी विधायकों की उपस्थिति अनिवार्य है। अजित पवार के शिवसेना भाजपा सरकार में आठ अन्य विधायकों के साथ रविवार को शामिल होने के बाद शरद पवार ने आव्हाड को चीफ व्हिप नामित किया है। मुंबई में बैठक करेगा अजित पवार गुट। आइए देखते हैं अगली खबर की तरफ। सीएम एकनाथ शिंदे नागपुर से अचानक मुंबई के लिए रवाना, अब क्या होने वाला है बड़ा? राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू पहली बार महाराष्ट्र के विदर्भ क्षेत्र के दौरे पर है। मंगलवार को वे नागपुर पहुंची। बुधवार को उनका गढ़चिरौली जाने का कार्यक्रम है। उनके स्वागत के लिए राज्यपाल रमेश बैंस, केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी, मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे और उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस मौजूद रहे। इसके बाद सीएम एकनाथ शिंदे महामहिम राष्ट्रपति को राजभवन छोड़कर मुंबई रवाना हो गए। मुंबई रवाना होने से पहले उनकी नागपुर एयरपोर्ट पर देवेंद्र फडणवीस के साथ कुछ देर बात हुई। फिर सीएम शिंदे हड़बड़ी में मुंबई के लिए रवाना हुए। वे मंगलवार की रात नागपुर में ही रुकने वाले थे। सीएम शिंदे के यूं अचानक मुंबई के लिए रवाना होने पर राजनीतिक गलियारों में चर्चाओं का दौरा शुरू हो गया है। आखिर उन्हें राष्ट्रपति के साथ कल गो-, गोंडवाना विद्यापीठ के दीक्षांत समारोह, कोराडी के सांस्कृतिक केंद्र के उद्घाटन समारोह में भाग लेना था। शिंदे गुट के विधायकों में है अजित पवार गुट की सरकार में एंट्री से खलबली। बता दें कि शिंदे गुट के कई विधायक महाराष्ट्र की शिंदे फडणवीस सरकार में अजित पवार गुट की एंट्री से असंतुष्ट है। एक तो कई विधायकों को ऐसा लग रहा है कि अब उनके मंत्री बनने की संभावनाएं कम है। दो, जिन्हें मंत्री बनने की संभावनाएं नजर आ रही है उन्हें मलाईदार विभाग न मिलने की आशंका है। तीन, अभी से ही कुछ क्षेत्रों में दोनों गुटों से इस बात को लेकर दरार के संकेत सामने आने लगे कि अगर एक ही क्षेत्र के दो मंत्री हैं तो उस क्षेत्र का गार्डियन मिनिस्टर कौन कहलाएगा। जिन गुट का मंत्री गार्डियन मिनिस्टर कहलाएगा उनका पलड़ा भारी माना जाएगा। चार, एक पुरानी वजह और आशंका भी कायम है, वो यह कि एकनाथ शिंदे गुट ने बगावत की थी तो उसकी एक बड़ी वजह यह कही गई थी कि वित्त मंत्री होने के नाते अजित पवार शिवसेना के विधायकों के साथ पक्षपात करते और उन्हें फंड देने में आनाकानी करते। शिंदे गुट की आज शाम कोर कमेटी की बैठक है। अजित पवार को लेकर इस वजह से असमंजस। इस संकट के इस नए माहौल के बीच मंगलवार को शिंदे गुट के विधायकों की प्रवक्ता और मंत्री दीपक केसरकर के निवास पर बैठक हुई। आज एकनाथ शिंदे के नेतृत्व में उनके गुट की कोर कमेटी की बैठक होने वाली है। शाम सात बजे का समय रखा गया। एकनाथ शिंदे के हड़बड़ाकर मुंबई आने की एक वजह यह भी समझी जा रही है कि इस बैठक में मंत्रिमंडल विस्तार और इसमें शिंदे गुट की भूमिका को लेकर बातचीत और रणनीति पर चर्चा होगी। आइए देखते हैं अगली खबर की तरफ। बोले मंदिर बनेगा तो आएंगे दर्शन करने, वरुण गांधी को सपा से टिकट मिलने पर तोड़ी चुप्पी।
सपा प्रमुख अखिलेश यादव मंगलवार को अयोध्या पहुंचे। वह सपा के पूर्व जिला अध्यक्ष स्वर्गीय गंगा सिंह यादव को श्रद्धांजलि देने के लिए आए थे। यहाँ पर मीडिया से बात करते हुए अखिलेश ने कहा कि जो महाराष्ट्र में हुआ वो नया नहीं है। बीजेपी ये काम किया करती है। भाजपा हमेशा कहती है भ्रष्टाचार खत्म होगा। क्या पार्टियों को तोड़ना भ्रष्टाचार नहीं है? विधायकों को पद और पैसे का लाभ दिखाकर उनकी पार्टी से तोड़ लिया जाता है। क्या यह भ्रष्टाचार नहीं है? भाजपा लगातार लोकतंत्र को कमजोर करने के लिए भाजपा काम करती रहती है। जनता जो जनादेश देती है उनका अपमान करने का काम कोई करता है तो वह है भारतीय जनता पार्टी। उन्होंने कहा कि महंगाई और बेरोजगारी अपने चरम पर है। बीजेपी का ध्यान इन बातों में नहीं है, वह जनता को दूसरे मुद्दों पर भटकाया करती है। उन्होंने कहा कि 2024 में सपा और सहयोगी दलों की ऐतिहासिक जीत होगी। वरुण गांधी को सपा के टिकट पर लड़ाने के सवाल पर बोले अखिलेश यादव की अभी इस पर कुछ नहीं कह सकते, पर जो अच्छा चेहरा होगा सपा उसे लड़ाएंगी। अयोध्या में रामलला के दर्शन करने के सवाल अखिलेश ने कहा कि मंदिर का निर्माण होने के बाद वे रामलला का दर्शन जरूर करेंगे। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS NEWS TV app download करें। इंस्टालिंक, ट्विटर, हाईकुक, फेसबुक और कई सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। आप हमारे चैनल को लाइव भी देख सकते हैं W W dot M N S news T V dot com पर। फिलहाल वक्त तो चला दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम खबरें। बने रहिए MNS NEWS पर। नमस्कार।
ये है MNS NEWS नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS.